Hey hello everyone, welcome to my YouTube channel Aneesha here. Actually आज मैं घर आई हुई हूँ और आज था prt का एग्जाम kvs 21 Feb को। मेरा एग्जाम जो है वो 24 Feb को है। मेरा भी फर्स्ट ही अटैम्प्ट है, बट अब तक जो एनालिसिस हुई है prt के एग्जाम की आज की, उसी से मैंने जो है एक समरी आपके लिए जो है बनाई है। तो हो सकता है कि आपके लिए ईजी हो जाए। नेक्स्ट जो आपका एग्जाम है कल होगा, परसों होगा, जिसका भी जिस शिफ्ट में या जिस डे पे होगा तो आप उसको इजीली कर सकते हो, आपको थोड़ा आइडिया मिल जाए। तो इसीलिए मैंने एक समरी तैयार की है पूरे पेपर की। कुछ काफ़ी सारे वीडियोस का मैंने जो है एनालिसिस किया है, तो देखते हैं जल्दी से। फर्स्ट है आपके पास इंग्लिश। इंग्लिश में क्या है, 10 मार्क्स की आती है, सबको पता है जनरल सेक्शन में। तो वही एक्टिव पैसिव वॉइस जो मैंने आपको बताए थे। ग्रामर में adjective part of speech cover करता है, यानी कि noun, pronoun, error, preposition, synonym, antonym. Synonym जो था फ्लिम्सी का पूछा गया था आपसे, तो यही 10 मार्क्स की थी। इसके अलावा आपका कुछ नहीं था इंग्लिश में, कुछ नया। लेकिन मुझे अब तक किसी वीडियो में ये नहीं पता लगा कि रीडिंग आई थी या नहीं, किसी ने ये नहीं बताया कि रीडिंग कंप्रीहेंशन आया था या नहीं, तो आई थिंक आया ही नहीं होगा अब तक। तो आप ये सोचो कि 10 मार्क्स का पूरा ही यही कवर कर रहा है। नेक्स्ट जो है हिंदी। हिंदी में तो आपका रीडिंग कंप्रीहेंशन जो है इसमें यहाँ पर इसमें भी किसी ने नहीं बताया अब तक। यहाँ पर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विलोम, विलोम जो था दीर्घ का पूछा गया था आपसे। कारक जो है पक्षी का पर्यायवाची पूछा गया था, सूरज का, संगत असंगत में आपका मुहावरा आया था। तो ये सब था आपका हिंदी का। हिंदी भी आपकी 10 ही मार्क्स की आई थी, 10 मार्क्स की इंग्लिश, 10 मार्क्स की हिंदी। नेक्स्ट हम चलते हैं कंप्यूटर से जो आपके क्वेश्चन आए हैं, तो फर्स्ट क्वेश्चन आया है वीडीयू की फुल फॉर्म पूछी गई है आपसे। लास्ट जो मैंने आपको बताया था पीजीटी में आपको बताया था मैंने डीवीडी की फुल फॉर्म थी, यानी कि ये फुल फॉर्म जो है पूछ रहे हैं कंप्यूटर में। इजी क्वेश्चन आ रहे हैं। एक आया था आपका प्राइमरी मेमोरी यूनिट से, एक आया था फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से, एक इसमें जो नया क्वेश्चन मिला है ना वो मिला है मुझे पावर पॉइंट का, यानी कि पीपीटी से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट में जो वर्ड होता है, पीपीटी होती है आपके पास, और एक एक्सेल होता है, इन तीनों को आप पढ़ लेना एक बार। तो ये था आपका कंप्यूटर सेक्शन। नेक्स्ट है जीके और जीएस से जो है आपका एक साहित्य अकेडमी रिलेटेड क्वेश्चन था तमिल भाषा से। अभी जो है मुझे यही पता लगा है इसमें जीके में, बाकी ज़्यादा कुछ इसकी जो है जीके का किसी ने अभी तक नहीं बताया है। नेक्स्ट जो है पेडागोजी। पेडागोजी काफ़ी अच्छी आई थी, 60 नंबर की थी और इजी आई थी। आरटीई एक्ट जो कि हर बार आ रहा है, अब तो क्वेश्चन टीजीटी पीजीटी में भी आए थे, तो आरटीई 2009 से 2-3 क्वेश्चन बने हैं। एनसीएफ से क्वेश्चन आए हैं, एनईपी 2020 से, ये पीजीटी में भी आया था, मैंने आपको बताया था। और यहाँ भी आपसे, यहाँ तो इन्होंने फुल फॉर्म भी पूछ ली। तो जो है नेशनल एजुकेशन जो पॉलिसी है हमारी नई, तीनों को कर लेना। एक 1968 में आई थी, एक 1986 में आई थी, एक जो नई पॉलिसी है वो नाइनटीन, वो सॉरी 2020 में आई है। नेक्स्ट जो है क्यूरिकुलम से जो है क्वेश्चन यहाँ भी पूछे गए हैं। एक मनोदर्पण यहाँ पर नया पूछा गया है, एक एडोलिसेंस से क्वेश्चन पूछा गया, और एक देखो यहाँ पर वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की कहीं सिलेबस में मेंशन नहीं है इनका, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है इससे कंस्ट्रक्टिव अप्रोच से क्वेश्चन जो है, तो ये एक ऐसा क्वेश्चन डाल ही रहे हैं जो कि आपका जनरल है।
नेक्स्ट जो है हमारे पास रीजनिंग। रीजनिंग में क्या है, एक डाइस से क्वेश्चन आया था, एक वेन डायग्राम से, जो कि हर पेपर में आ रहा है, पीजीटी टीजीटी में भी आया था वेन डायग्राम से, मैंने आपको बताया था। कोडिंग डिकोडिंग वहां भी आई थी, यहाँ भी पूछी गई। एक यहाँ पर जो नया क्वेश्चन पूछा गया ना ब्लड ग्रुप में, यहाँ पर आया है आपके पास, सॉरी पीआरटी में, तो यहाँ पर जो आपसे पूछा गया वो ब्लड रिलेशन से पूछा गया, जो कि अभी तक नहीं देखने को मिला था ना टीजीटी में ना पीजीटी में। और नेक्स्ट जो है आपके पास सिटिंग अरेंजमेंट है, ये भी मैंने आपको हर बार बताया कि सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन टीजीटी में भी आ रहा है, पीजीटी में भी आ रहा है। तो ये थी रीजनिंग। रीजनिंग बिल्कुल सिंपल है, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, अगर आप सीटेट तक पहुंच जाते हो तो इतना तो लेवल आपका है ही। नेक्स्ट जो है सब्जेक्ट पे चलते हैं। सब्जेक्ट में इंग्लिश हिंदी तो वही हो गया आपके पास, संज्ञा सरनाम और ये सब जो मैंने बताया है। जो मैथ्स आया था उसमें देखो सेंट्रोइड, जिसने टीजीटी का पेपर दिया होगा उसके लिए बेटर होगा, नहीं तो जो मैथ्स है आपके पास देखो टेंथ तक का कवर किया इन्होंने, फिफ्थ तक का नहीं है। बाकी ईवीएस जो है वो फिफ्थ तक की कवर की है और एक दो क्वेश्चन सिक्स का भी लिया इन्होंने ईवीएस में। तो पहले मैथ्स को डिस्कस करते हैं। मैथ्स में आपका आया सेंट्रोइड से क्वेश्चन जो कि ज्योमेट्री का है। मेंसुरेशन जो है एरिया ऑफ क्यूबॉइड पूछा गया है। डिविजिबिलिटी टेस्ट से एक क्वेश्चन आया 139 के डिविजिबिलिटी रूल से पूछा गया था। नेक्स्ट जो है प्राइम नंबर से आया था एक क्वेश्चन आपका फ्रैक्शन टू डेसिमल कन्वर्ट करना आया था, और एक आपका जो है एचसीएफ एलसीएम से क्वेश्चन आया है, प्रोडक्ट जो आपको पता है एचसीएम एलसीएम के इक्वल होता है, तो वहां से पूछा गया। ये आपके पास जो था मैथ्स का था। उसके बाद जो है आपके पास एक ट्रेन से क्वेश्चन और आया हुआ था, यहाँ पर ट्रेन से भी क्वेश्चन था। तो लास्ट हम चलते हैं ईवीएस की तरफ। ईवीएस में क्या क्या आया था आपका, असर्शन एंड रीजनिंग, इस तरह के क्वेश्चन आए थे, असर्शन एंड रीजनिंग। नेक्स्ट जो है असर्शन रीजनिंग में इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे कि कौन सा ठीक है, इन स्टेटमेंट्स को ट्रू मान के आप जो है आंसर दो। तो ये आपके पास इस तरह से ईवीएस से क्वेश्चन पूछे गए थे। सिक्स क्लास से आपका महासागर आया था और फूड से क्वेश्चन आया था आपके पास जो है, पौधों से क्वेश्चन आया था, प्लांट से, शेल्टर से जो है, ये सारे जो है आपके एज इट इज मेंशन है सिलेबस में ईवीएस के। एक चंगपा जनजाति से भी क्वेश्चन आया था, तो ये ईवीएस का था आपके पास फिफ्थ तक की ही लेवल का था, जो ईवीएस था वो फिफ्थ की ही लेवल का था, लेकिन जो सिक्स से एक क्वेश्चन बना था यहाँ पर, आई थिंक ये महासागर का था। ये महासागर का जो क्वेश्चन है ये सिक्स्थ क्लास की बुक में है। और जो नेक्स्ट है आपके पास एक और जो इंपॉर्टेंट चीज मुझे मिली ना, वो क्या है कि इंग्लिश में इन्होंने अब की बार कैरेक्टर पूछा है, क्योंकि सब्जेक्ट भी ले रहे हैं ये तो अकेडमिक बुक में कि ये जो आपके पास फिफ्थ तक की बुक है कि ये वाला कैरेक्टर किस बुक से जो है आपका है या किस चैप्टर से, चैप्टर से, तो आपको एक बार थोड़ा समरी भी देखनी पड़ेगी कि आपके पास फिफ्थ क्लास तक की ईवीएस की बुक है या इंग्लिश की बुक है, क्या उनमें चैप्टर है, क्या उनकी समरी है, ये आपको पता होना चाहिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो आप मेरे टच में रह सकते हो kvs की और एनालिसिस के लिए, क्योंकि मेरा खुद का भी पेपर है 24 का, तो मैं चाहूंगी कि अच्छे से अच्छे एनालिसिस कर पाऊँ और मुझे पता लगे कि कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं और आपको भी हेल्प हो जाए इसमें। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।